हेलो एवरीवन, आज है 24 दिसंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Vedanta लिमिटेड के बारे में। दो सौ पचासी रुपए का शेयर है, साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट हमें Vedanta में देखने को मिली है और तीन सौ रुपए के नीचे एक बार फिर से ये शेयर जा चुका है। वीडियो में डिस्कस करेंगे इस कंपनी को लेकर, क्योंकि डिविडेंड तो भैया बहुत भारी भरकम पे करती है ये, तो बातचीत भी करेंगे कि यहाँ पर खरीदारी के मौके भी बनते हैं कि नहीं। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Vedanta लिमिटेड दो सौ पचासी रुपए का शेयर है और एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में साढ़े नौ प्रतिशत तक टूट चुका है। तीन सौ बीस रुपए के आसपास था, टूट के थोड़ा सा भी नीचे गया, वापस तेजी आ गई, लेकिन इस बार गिरावट काफ़ी बड़ी है क्योंकि बाजार खुद बड़ी गिरावट झेल रहा है। पिछले एक साल में अगर आप देखो तब सोलह परसेंट की अभी भी गिरावट है, लेकिन अगर हम यहाँ पर डिविडेंड को भी काउंट करेंगे तब तेजी तो जरूर कह सकते हो आप, लेकिन हाँ अगर हाई प्राइस से कंपेयर करेंगे तब तो भैया लॉस है लोगों का। अभी भी एक बड़ी गिरावट इसने दिखाई थी, दो सौ रुपए के आसपास, दो सौ पंद्रह रुपए के आसपास गया था, बहुत बड़ी तेजी बनी थी यहाँ पर। उसका रीजन था भैया सेमीकंडक्टर का जो नया बिजनेस सेटअप किया था इन लोगों ने, गुजरात में प्लांट जो सेटअप किया था, जैसे ही वो खबरें आना शुरू हुई एक बहुत बड़ी तेजी इसने दिखा दी। लेकिन बाद में जब कंपनी ने अनाउंस किया कि देखो भाई साहब सेमीकंडक्टर का जो बिजनेस सेटअप किया है उसका Vedanta लिमिटेड से कोई भी लेना देना नहीं है, तो एक बार फिर से गिरावट आई, ढाई सौ रुपए के आसपास गया, लेकिन फिर से तेजी आ गई क्योंकि देखो फंडामेंटली शेयर तो अच्छा है, कंपनी तो अच्छी है, तो दोबारा से तेजी बन गई यहाँ पर, लेकिन अभी टूट रहा है और थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिल सकता है यहाँ पर। Vedanta को लेकर अगर हम देखेंगे तो Vedanta में यस सिक्योरिटीज की तरफ से बेचने की सलाह है, दो सौ पचहत्तर रुपए का टारगेट है। इसके अलावा अच्छी खबर यहाँ पर यह है कि गोवा का जो माइनिंग ब्लॉक है उसका बड़ा बड़े बिडर के तौर पर Vedanta भैया प्रीफर्ड बिडर यहाँ पर निकल के आया है, जो कि अगेन एक अच्छी बात है यहाँ पर। ताकि Vedanta देखो माइनिंग को लेकर अगर आप देखो तो Vedanta काफ़ी बड़े प्लेयर के तौर पर जाना जाता है और गोवा में बड़ा माइनिंग प्रोजेक्ट कह सकते हो कि ये शुरू कर रहा है अभी। Vedanta को लेकर अगर हम देखें तो हाँ लार्ज कैप शेयर है, एक लाख ग्यारह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है, वॉल्यूम एक करोड़ से भी ज़्यादा के, मतलब बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों ही अच्छे हैं, लेकिन हाँ सितंबर क्वार्टर में प्रॉफिट में गिरावट जरूर आई है, वो वो भी काफ़ी बड़ी, लेकिन हालांकि एक्सपेक्टेड था क्योंकि जो मटेरियल कॉस्ट है वो यहाँ पर बढ़ा है। और दूसरी बात हम सब जानते हैं कि भैया किस तरीके से रशिया यूक्रेन क्राइसिस ने हालत ख़राब करके रखी हुई थी। दूसरी ओर सरकार ने बड़ा टैक्स भी लगाया था इन कंपनियों के ऊपर, तो इसकी वजह से इनका जो मार्जिन है उस पर असर पड़ा ज़रूर है। और यही वजह है कि छत्तीस हज़ार छः सौ करोड़ रुपए के रेवेन्यू में एक हज़ार आठ सौ करोड़ का ही मुनाफा हुआ है, जबकि पिछले साल इनका रेवेन्यू इसी क्वार्टर में तीस हज़ार करोड़ था, मतलब कम था, लेकिन फिर भी चार हज़ार छः सौ करोड़ के प्रॉफिट थे।
तो यही वजह है कि मार्जिन पर असर ज़रूर है, लेकिन प्रमोटर की अच्छी खासी क्वांटिटी हमें नजर आई है। म्यूचुअल फंड से लेकर एफ आई की भी थोड़ी बहुत होल्डिंग यहाँ पर ज़रूर है। इंश्योरेंस कंपनी भी अच्छी खासी क्वांटिटी में, जिसको लेकर हम आगे बातचीत जरूर करेंगे। Vedanta में अगर हम देखेंगे तो Vedanta में according to Money Control user 63% लोग कह रहे हैं कि बेच दो। रीजन सिंपल है, अगर कोविड के केसेस बढ़ते हैं, कोविड का खतरा बढ़ता है, बाकी देशों में भी दिक्कत आती है, इंडिया में भी दिक्कत आती है, तो मेटल कंपनियां एक बड़ी हीट इससे झेल सकती है। और यही वजह है कि Vedanta में थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत गिरावट तो भैया बनती है यहाँ से। लेकिन अगेन मैं मानता हूं कि लॉन्ग टर्म के लिए ये शेयर अच्छा हो सकता है, क्योंकि अगर आपकी बाइंग प्राइस सही हो, सस्ती हो, तो तेज़ी आपको देखने को मिलेगी। कुछ वक्त देखो, झटके कुछ वक्त के ही रहेंगे, यहाँ पर दोबारा रफ्तार आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है। और दूसरी बात अगर हम यहाँ पर करें तो भारी भरकम डिविडेंड ये इस साल भी इसने पे किया है, अगले साल भी पे कर सकता है। Vedanta को लेकर अगर हम देखेंगे इनके डिविडेंड पर सबसे पहले चले तो भैया डिविडेंड इस साल इसने 4 बार पे किया और बहुत हैवी डिविडेंड पे किया है। पहले तेरह रुपए का पे किया, फिर इकतीस रुपए पचास पैसे का पे किया, फिर उन्नीस रुपए पचास पैसे का पे किया, फिर सत्रह रुपए पचास पैसे का, मतलब कुल मिलाकर 80 से ज्यादा का ही इसने आपको डिविडेंड पे किया है। एटी टू एटी टू रुपीज के आसपास का इसका डिविडेंड है, जो कि बहुत अच्छा डिविडेंड है, वो भी एक साल का डिविडेंड, वो बहुत अच्छा है। क्योंकि अगर हम बात करें कोविड के वक्त तो यार ये जो कंपनी थी ना वो आपको काफ़ी सस्ते पे में मिल रही थी। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो कई सारे मेरे वीडियोस थे कोविड के दौरान कि भैया खरीदारी कर सकते हो, यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा शेयर साबित हो सकता है, जब भी गिरावट आई है मौका देगा और डिविडेंड भी अच्छा खासा पे करता ही है हर साल। ये मैंने तब भी आपको कहा था और तभी आपको पैंसठ रुपये से भी नीचे मिल रहा था। Vedanta को लेकर अगर हम देखेंगे तो Vedanta के रेवेन्यू में अच्छी तेजी है, अस्सी पचासी हजार करोड़ के रेवेन्यू आज एक लाख बत्तीस हजार करोड़ से भी ज्यादा जा चुके हैं। और जहां तक बात करेंगे प्रॉफिट्स की, तो प्रॉफिट्स भी जो भैया लॉस में थी 2020 में 4,740 करोड़ का इनका लॉस हुआ था, वो 2021 फाइनेंशियल ईयर में 15,000 करोड़ का प्रॉफिट, फिर 2022 फाइनेंशियल ईयर में 23,700 करोड़ का प्रॉफिट, मतलब अच्छे खासे प्रॉफिट इसने दिखाए हैं। अभी फाइनेंशियल ईयर 2023 में ये हुआ है कि इनके प्रॉफिट कम जरूर हुए हैं, 1,800 करोड़ के आसपास रहे हैं लास्ट क्वार्टर में, जो कि काफ़ी कम है। तो 23,000 करोड़ तो भूल जाओ कि आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा फाइनेंशियल 2023 में, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है कि कंपनी प्रॉफिट में ज़रूर दिखा सकती है और कम ही रहेगा लेकिन अच्छा प्रॉफिट होगा, वो इतना ख़राब भी नहीं होगा। और दूसरी बात यह है कि कंपनी आपको लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी साबित हो सकती है, लेकिन हाँ आपकी प्राइस इस लेवल पर नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ढाई सौ रुपये के ऊपर मैं नहीं खरीदूंगा Vedanta को, ठीक है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी मर्जी आपकी है। पी रेशियो 5.96 का है, जबकि सेक्टर पी 13 के आसपास है। 57% एनालिस्ट भी कहते हैं खरीदारी करो, खरीदारी करने का सही मौका है, शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं, ओवरबोर्ड जोन में नहीं, लेकिन रेड फ्लैग ये है कि प्रमोटर की सारी की सारी होल्डिंग गिरवी पड़ी हुई है। और ये पिछले लंबे समय से, ऐसा नहीं कि ये कोई अभी निकल कर आया हो, लंबे समय से प्रमोटर की होल्डिंग गिरवी ही है, उसके बावजूद भी शेयर में हमें तेजी देखने को मिली है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्रमोटर के 69.69% की होल्डिंग गिर होल्डिंग है, लेकिन वो सारी की सारी गिरवी पड़ी हुई है, जो कि एक बहुत बड़ा कंसर्न कह सकते हो। 0.82% म्यूचुअल फंड के पास है, 9.55% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 8.10% एफआईएल्स के पास है और 11.85% रिटेल और अदर्स के पास है, जिसमें से रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 8.69% जितनी होल्डिंग देखने को मिल रही है। देखिए, बहुत बड़े फंड हाउसेस की भी अगर हम बात करें, खास करके म्यूचुअल फंड्स की अगर हम बात करें तो कोई उतना मतलब पोर्टफोलियो में वेटेज दिया जरूर है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की बात करें तो 2.97% का अपने, अपने पोर्टफोलियो का वेटेज उन्होंने Vedanta को दिया है। कुछ ने एनजे बैलेंस एडवांटेज ने 1.35% का पोर्टफोलियो वेटेज, जो कि कम है, उतना ज़्यादा नहीं है। जबकि ये वेटेज आपको शायद रिलायंस में, इन्फोसिस में ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि ये क्योंकि वो एक स्टेबल कंपनी कह सकते हैं आप इसको। Vedanta जब भी ग्लोबली कुछ चीज़ें होती है तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा झटके महसूस होते हैं और ये हम पहले भी देख चुके हैं। अगर आप मैक्सिमम ग्राफ इसका देख लो तो पता चलेगा कि भैया बहुत बड़े मतलब मोमेंटम बनते हैं यहाँ पर, तेज़ी के भी और गिरावट के भी। एक बड़ी रफ्तार, बड़ी गिरावट, बड़ी रफ्तार, बड़ी गिरावट, बड़ी रफ्तार, बड़ी गिरावट, बड़ी रफ्तार, बड़ी गिरावट, बड़ी रफ्तार, दोबारा बड़ी गिरावट। तो ये हो चुका है पहले भी, इसके ग्राफ्स आगे भी आपको ऐसे देखने को मिल सकते हैं। तो Vedanta को लेकर अभी के लिए मैं इतना कहूंगा कि जल्दबाजी मत करना खरीदारी करने को लेकर, लेकिन कंपनी अच्छी जरूर है, ठीक है। कंपनी में दोबारा मौके बन सकते हैं एंट्री लेने को लेकर, और वो मुझे लगता है कि शायद दो सौ मतलब 200 से 250 के बीच में वो मौका बन सकता है, तो वहां पर आपकी नज़र होनी चाहिए। इस रेंज पर मैं खरीदने की सलाह नहीं दूंगा। इसके अलावा कमेंट में लिखकर आप ज़रूर बताइएगा कि मेटल कंपनी में से कौन सी कंपनी आपके पोर्टफोलियो में है, चाहे वो टाटा स्टील हो या फिर जेएसडब्ल्यू स्टील हो या सेल हो, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइए। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर करें। चैनल अगर पहले बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और Vedanta के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.